दोस्तों नमस्कार शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरे यदि आपको खबरे पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरू करिएगा और इसी प्रकार की खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें खबरे पूरी पाने के लिए वीडियो अंतक जरू देखिएगा औ और आप हमें प्रदेश के की जिले से देख रहे हैं कमेट बाक्स में जरू बताइएगा मत्प्रदेश में दस्यू और बारवी की चात्रों के लिए अच्छी खबर है अप्रूवल के लिए भेजा गया है प्रस्ताव इससे विद्यार्तियों को मिलेगा बडाला द्वारा कक्षा 10 और बारवी के चात्रों के लिए 58 नए सबजेक्ट अब तयार किये गए हैं चात्र अब 98 विशियों की पड़ाई करेंगे फाइनल अप्रूवल के बाद पाट चर्चा कमिटी के पास प्रपोजल भेज दिया गया है अप्रूवल मिलते ही चात्रों के लि सिक्षा में बदलाओ भी कर रहा है वेवसाई कोर्स के चलन के साथ ही पाट चर्चा कमीटी को प्रपुजल भेज जिया गया है जिसके अप्रूल मिलने के बाद कक्चा दस्वी और बारवी में विश्यों की संख्या बढ़ जाएगी और विद्यारती इन नए विश्यों को प राजपाल गंगुबाई पटेल से आग्रा करेंगे ग्रव मंत्री ने ट्वीटर पर आ रहे धारमिक भावनाओं को बढ़काने वाले और विवादे ट्वीट को लेकर कमपनी के सीवो पराक अगरवाल को एक पत्र भी लिखा है उन्होंने कहा कि कुछ लोगों के द्वारा ट्वीटर का उपयोग धारमिक भावनाओं को आथ करने और सामाजिक समरस्ता बिगाडने के लिए किया जा रहा है इसलिए इस तरह की ट्वीट होने से पहले उनका परिछन किया जाए और उन्हें ट्वीटर पर आने से रोका जाए या फिरे से ट्वीट करने वालों का एक जोहर जिले में इस्थित वेलियोर इंस्टिटूट आप टेक्नलाजी उनिर्शिटी के 76 वास में सामुईक हनुमान 40 पार्ट करने पर साथ विद्यारतियों से जुर्माना वसुलने का मामला सुर्ख्यों में आया है। हनुमान 40 हिंदुस्तान में नहीं पड़ेंगे तो कहां पड़ेंगे ? मामला एइसा नहीं है जैसा प्रस्तूत किया जा रहा है। विद्यार्तियोंने सामुईक हनुमान 40 का पार्ट किया था। सोर के कारण दुसरे विद्यारतियों और पालको ने फोन कर प्रबंधन से शिका प्रदेश सहीद देश में सोयाविन की बोनी 70 लाख हेक्टेर से जादा छेतर में हो चुकी अब पहले कहा जा रहा था है कि प्रदेश तता देश में सोयाविन का रगबा दिरे दिरे घटने वाला है क्योंकि दाम नहीं मिल रहे हैं लेकिन ऐसा नहीं हुआ चल रहा है खरेब सीजन में देश में सोयाविन का रगबा बीते वर्स के बराबर या फिर उससे जादा भी हो जाएगा देश के प्रमुक सोयाविन उत्पादक राज्यों में अब तक हुई सोयाविन की बोनाई का आकड़ा भी जारी किया गया है सर्वे की आधार पर 6 जुलाई तक की इस्टिती में देश में 70,006 हेक्टेर से जादा भूमी में सोयाविन की बोनाई हो चुकी है अभी मतप्रदेश में कुल 30,50,000 हेक्टेर छेतर में सोयाविन बोनाई का आकड़ा सामने आया है इससे पहले सरकार ने एक जुलाई तक मतप्रदेश में सिर्फ 3,34,000 हेक्टेर में सोयाविन बोनाई की बात कही थी लेकिन पांच दिन में यह आकड़ा बहुत जादा बढ़ गया सोयाविन बोनाई में दुसरे नमबर पर महाराष्टा है पहले नमबर पर मतप्रदेश है महाराष्ट में कुल 26,00,000 हेक्टेर में सोयाविन की बोनाई हो चुकी है इसके अलावा राजिस्थान में 7,00,000 हेक्टेर छेतर में बोनाई हो गई है इस प्रकार से यह आकड़ा अभी तक 70 लाग हेक्टेर तक पहुँच गया है। इस प्रकार किसानों ने इस बार भी सोयविन की फ़सल उत्पादन में रूची दिखाई है। बीजेपी ने पूर्शियम कमलनाथ पर किया है चोतरपा हमला। बीजेपी द्वारा कंग्रेश के पूर्शियम कमलनाथ पर चोतरपा हमला किया जा रहा है। ग्रवमंत्री डक्टर नरुत्वमिस्ट्रा ने कमलनाथ को लेकर बयान जारी किया और कहा कि कमलनाथ जी धमकी दे रहे हैं कि 15 मेने बाद हमारी सरकार आएगे तो हम देख लेंगे। काई के लिए आतंक फैलारो कमलनाथ जी जनता से अपने काम की आधारा पर वोट मागो कमलनाथ धमकी क्यों देते हैं क्यों भय का माहुल फैला रहे हैं प्रदेश में क्यों कलपनिक बाते करते हैं। विदान सभा उप्चना हुए थे तब भी उन्होंने कहा था कि अगली विदायकों की बैठग सीय माउस में होगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। उन्होंने यह भी कहा था कि अगला 15 अगत जंडा हम फैराएंगे एसी बातों से उन पर लोगों का विश्वास उड़ गया है 15 महने क्या अगले 15 सालों में भी कमलनाथ जी की सरकार नहीं आएगी। इस प्रकार कमलनाथ जी पर बीजेपी द्वारा चोथरपा हमला किया जा रहा है। अब यह हमला कितना सच साबित होता है यह आने वाले विधान सबाच चुनावा में पता चलेगा। दूद में मिलावट को लेकर काला सच सामनी आया है। वग्यानिक का दावा है कि दूद में मिलाया जारा है लासों को सडने से बचाने से बचाने वाला केमिकल। दूद में पानी और डिटरजेंट मिलाना आम बात है। ये बात कमी लोग जानते होंगे कि कई कारोबारी लासों को सड़ने से बचाने वाला केमिकल भी दूद में मिलाते हैं। प्रदेश के राजदानी में नहीं प्रदेश के अधिकांच जीलों में है। कि जाँच में ये खुलासा हुआ है। स्वास्त्विबाग ने कहा कि जाँच में जो आकड़े आएं वो भूछी चिंचता जनक हैं। आपको मालूम होना चाहिए कि महिलाओं में हिमोगलोबिन का सामा निश्तर बारा से साड़े पंदरा ग्राम प्रत्ती डेसिलीटर होना चाहिए। इसमें कम होने पर महिला को एनिमिया हो सकता है। हिमोगलोबिन कम होने पर सिरदर्द, सिने में दर्द, ठकान, कमजोरी महिसुस होती है। इसका मतलब हुआ कि सरीर में खुन की कमी हो रही है। इसलिए समय समय पर जांच कराते रहें और डाक्टरों से सला लेकर के उचीत उप्चार जरूर कराएं। जापान के पूर प्रदान मंत्री सिंजो आबे का निदन हो चुका है। आप सभी जानते हैं टीवी पे आपने देखा होगा। सिंजो आबे के निदन पर प्रदान मंत्री मोदी ने देश में एक दिन का राष्टी शोक का एलान किया है। राष्टी शोक के दोरान सनिवार के दिन सभी सरकारी इमारतों पर राष्टी ध्वज जुके रहेंगे। प्रदान मंत्री मोदी ने एक ट्वीट जारी कर कहा कि पूर प्रदान मंत्री आबे सिंजो के प्रती हमारे गहरे सम्मान के प्रतिक के रूप में 9 जुलाई 2022 को एक दिन का राष्टी शोक मनाया जाएगा। प्रदान मंत्री मोदी ने कहा कि मैं अपने सबसे प्यारे दोस्तों में से एक सिंजो आबे के दुखत निदन पर इस्तब्दूं और दुखी हूँ। देश में एक दिन का राष्टी शोक गोसित किया है। की पेंसन दी जाती है। वर्द 2017 में इन पेंसनरों को पेंसन देने के लिए ग्राम पंचायतों के पास अधिकार दिये गए थे। लेकिन गलबड़ी और देरी की सिकायत मिलने के बाद अब राष्ट सासन ने पंचायतों से यह अधिकार छिल लिये हैं। अब लाखों पें पिछल की गवली पलासिया गाओं की एक बेटी भारती वायू सेना में पहुँची है। पिछले दिनों अंजली केलोत्तरा का चैन फ्लाइंग आफिसर के बतपर हुआ है। प्रदेश की लड़कियों के लिए बहुत इप्रिनादायक होगी। समाज के लोगों ने अंजली के इस चैन को अकेली एक बेटी की नहीं बलकि पूरे समाज की पूरे प्रदेश की कामियाभी बताया है। तो इस प्रकार से जानकारिया थी। यदि आपको जानकारिया पस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरू करिएगा और यदि आपने वीडियो पूरा देखा है तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो मिलते हैं सर अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन